So hello students, how are you all, जय हिंद टू ऑल ऑफ यू. आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं अपना जो कॉन्टिनेंटल Geography हमारे चल रहा है, हम पढ़ चुके हैं, Europe को हम कवर कर रहे हैं। इसमें आज इसका लेक्चर नंबर फोर होने वाला है। सबसे पहला लेक्चर जो था उसमें हमने political map को डिस्कस किया, कंट्रीज वगैरह की लोकेशन को समझने की कोशिश की और एक बेसिक अंडरस्टैंड बिठाने की हमने कोशिश की थी वहाँ पर। सेकेंड लेक्चर में मैंने आपके साथ कुछ सीज़ को डिस्कस किया कि कैसे कैसे Europe में सीज़ हैं, ताकि आपको आइडिया लग सके उसकी आउटलाइन के बारे में कि कहाँ पर Gulf of Bothnia, Gulf of Finland है, उसके अलावा बाल्टिक सी कहाँ पर है, नॉर्थ सी कहाँ पर है, इंग्लिश चैनल क्या है, नॉर्थ चैनल क्या है, सेंट जॉर्ज चैनल क्या है, उसके बाद बे ऑफ बिस्के क्या है, मेडिटेरेनियन सी क्या है, उसके अंदर Ionian Sea, Tyrrhenian Sea, Azov Sea, Black Sea, मर मरा सी, इसके बाद एजियन सी, ये किस किस तरह की चीज़ होती है। ये आप मैंने जो नाम लिए जानबूझकर लिए ताकि आप लोगों को रिकॉल हो जाए और अगर आपने पढ़ा हो तो आपको अच्छा फील हो कि हाँ ये हमने सुना हुआ और हमें पता लग रहा है कहाँ कहाँ पे कहाँ लोकेशन है। अगले लेक्चर जो थर्ड लेक्चर हुआ था, मैंने आपके साथ स्ट्रेट्स को डिस्कस किया था। मैंने आपके साथ उसमें डिस्कस किया कि डोवर स्ट्रेट क्या है, इंग्लिश चैनल क्या है, बॉस्फोरस स्ट्रेट किस तरह की होती है, बोनीफेशियो स्ट्रेट कहाँ पर बनती है, मेसीना स्ट्रेट कहाँ पर बनती है। उसके बाद मैंने आपसे पूछा, बताया कि दार्दनेल्स स्ट्रेट कहाँ पर बनती है। इस तरह की अलग अलग जो कर्च स्ट्रेट्स थी, इस तरह की अलग अलग स्ट्रेट्स को मैंने आपके साथ डिस्कस किया और हमने डिटेल में उस समय समझा चीज़ों को कि कौन सी कहाँ है map के अकॉर्डिंग। उसी सीरीज़ में आज आगे बढ़ते हुए मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ physical map of Europe, यानी map को फिजिकली हमने बेसिकली ये physical map के ही टाइप हो सकते हैं जो मैंने आपको इससे पहले पढ़ा दिए, क्योंकि उसमें अब हमने इसमें जो कुछ चीज़ें पढ़नी है वो है कि हम कुछ देखेंगे कि किस तरीके से यहाँ माउंटेन्स होते हैं, किस तरह से हमने फिजिकली डिफाइन किया हुआ, किस तरह से फिजिकल डिवीजन है, हाईलैंड्स कहाँ पर है, लोलैंड्स कहाँ पर है। और इसके अलावा हम इसमें देखेंगे कि ड्रेनेज सिस्टम यहाँ का कैसा है, यानी कि यहाँ पे रिवर्स जो फ्लो करती है उनका कहाँ से ओरिजिनेट होती है, कहाँ पे जाके वो विसर्जित होती है, इस तरह की चीज़ें। तो रिवर्स इसका एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा, बहुत लंबा टॉपिक है, मतलब रिवर्स काफ़ी ज़्यादा है यहाँ पे, तो हमें एक एक करके अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, इसके लिए वो टाइम कंज्यूमिंग होगा। बाकी आज हम स्टार्ट कर रहे हैं एक फिजिकल Europe को देख रहे हैं, पहले पहले कैसे क्लासीफाई किया गया है। चार हिस्सों में बेसिकली Europe को क्लासीफाइड किया गया है। <clears throat> आपके सामने लिखे हुए हैं शुरुआत के चार। नॉर्थ वेस्ट अपलैंड्स, सबसे पहले तो हमारे पास ये हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ आपको मिलेगा, सो प्लीज डोंट वरी. और उसके बाद दूसरा है Europe का उत्तरी मैदान यानी नदर्न प्लेन जो है Europe का। उसके बाद हम देखेंगे कि Europe का सेंट्रल अपलैंड्स जो है वो किस तरह की है, और फाइनली हम देखेंगे अल्पाइन माउंटेन सिस्टम किस तरह का है। ये तीन तीन ये चार चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इसमें ड्रेनेज पैटर्न में रिवर्स अपनी आ जाएगी, गल्फ एंड बेस को हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। आइलैंड्स के लिए छोटा सा मैं आपको हल्का सा दिखा दूंगा कौन से आइलैंड कहाँ पर है, तो हल्की सी समझ उससे बैठ जाएगी। बेसिकली जब हम ड्रेनेज पैटर्न पढ़ेंगे तो उसी के साथ आइलैंड वाला भी अपने आप कवर हो जाता है। तो मेन टॉपिक हमारे ये चार बचते हैं, इन चारों को हमें कवर करना है और आज के दिन में ही हम इन्हें कर लेंगे बहुत आसानी से। इधर देखो, सबसे पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं नॉर्थ वेस्टर्न हाईलैंड्स के बारे में। बिना map के कुछ समझ नहीं आने वाला, इसलिए map मैं आपको दिखाऊंगा, उन्हें आपने ध्यान से देखना है। आपके पास है atlas, बहुत अच्छी बात, लेकिन जो atlas में नहीं भी चीज़ें हैं वो भी मैं यहाँ पे कवर करवा रहा हूँ। तो इन चीज़ों को बहुत रिलीजियसली फॉलो करो जो मैं पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि बहुत रिसर्च के बाद हर एक एक टॉपिक को मैंने बना रखा है आपके लिए। और आपके लिए क्योंकि आपको लैंग्वेज में प्रॉब्लम होता है, हिंदी वाले बोलते हैं इंग्लिश में तो मतलब अलग अलग होता है, हिंदी वालों को हिंदी में चाहिए, इंग्लिश के स्टूडेंट्स को इंग्लिश में चाहिए, तो मैंने दोनों लिख रखा है और एक्सप्लेनेशन मेरा इंग्लिश होगा। <clears throat> देखते हैं, सबसे पहले नॉर्थ वेस्ट हाईलैंड्स को एक बार सिंपल सी ब्रीफ रीडिंग कर रहे हैं, उसके बाद map में समझेंगे चीजों को। इसका विस्तार नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, ब्रिटिश द्वीप समूह और आइसलैंड में। आप प्लीज एक बार इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन आराम से पढ़ लेना अगर आप इंग्लिश वाले हैं तो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं बोल रहा। सिर्फ नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड और अगर आप देखो आइसलैंड और एक और होता है denmark, इनको हम Scandinavian कंट्रीज की कैटेगरीज में रख देते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि नॉर्वे और स्वीडन बेसिकली Scandinavian कंट्रीज होती है, लेकिन कल्चर वाइज अगर हम बात करें तो फिनलैंड भी है, denmark भी है, आइसलैंड भी उसके साथ मिल जाता है। तो फिलहाल इन्होंने नॉर्वे को तो लिया है, स्वीडन को भी इन्होंने लिया है, उसके बाद फिनलैंड को भी इन्होंने लिया है, तो शुरुआत की तीन तो हो गई। उसके बाद नीचे यहीं कहीं पे आप जानते हैं denmark बनता है और वहां ऊपर कहीं पे आइसलैंड बनता है। denmark को इन्होंने इसमें शामिल नहीं कर रखा, अभी हम देखेंगे map में, लेकिन आइसलैंड को और साथ में ब्रिटिश द्वीप समूह, ब्रिटिश द्वीप समूह जिसे हम ब्रिटिश आइल्स कहते हैं, ब्रिटिश द्वीप समूह या जिसे हम ब्रिटिश आइल्स कहते हैं, ये बेसिकली वही चीज है जिसे मैंने ग्रेट ब्रिटेन आपको कहा था। अगर आपको याद होगा मैंने कहा था कि ऊपर पे स्कॉटलैंड है, फिर नीचे पे इस तरीके से ये आता है और इस तरीके का शेप है, पीछे दिखा दूंगा मैं आपको। तो कुल मिला के ऊपर स्कॉटलैंड था, यहाँ पे कहीं पे ये इतना पर्टिकुलर इलाका वेल्स का था, आपको याद होगा, और पूरा का पूरा इंग्लैंड का इलाका था, और इनके बगल में यहाँ पे आयरलैंड था जिसमें उत्तरी आयरलैंड था। मैंने कहा था कि उत्तरी आयरलैंड और इन तीनों को मिला करके, यानी कि ये जो ग्रेट ब्रिटेन का इलाका जो है और उत्तरी आयरलैंड को मिलाकर के हमारा क्या बनता था, इसे हम यूनाइटेड किंगडम कहते थे, इसी को ब्रिटिश आइल्स भी कहा जाता है। तो ये कहना चाह रहे हैं कि ब्रिटिश आइल्स का इलाका, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड तीनों इलाके और आइसलैंड के इलाके में ये फैला हुआ इलाका है। कौन सा? जो नॉर्थ वेस्टर्न जो हाईलैंड्स का इलाका, हाईलैंड्स मतलब पर्वत टाइप की बात हो रही है। map में देखोगे एकदम समझ आ जाएगा सब कुछ। यहाँ स्थित ये ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि फिनलैंड को हजार झीलों की आ, का देश कहा जाता है, कंट्री ऑफ थाउजेंड लेक्स। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी झीलें वगैरह होती है फिनलैंड में। मैंने आपको याद कराने के लिए उस समय बताया था कि स्वीट फिनाले हुआ है, नो स्वीट फिनाले, फिनाले में लोग रो रहे हैं, रो रहे हैं तो झीलें बन रही है, ऑलरेडी बता चुका हूँ। अच्छा, इसके बाद कुछ एक इंपॉर्टेंट फैक्ट, नॉर्वे और स्वीडन और फिनलैंड से आर्कटिक वृत्त गुजरता है, यानी आर्कटिक जो सर्किल है वो पास करता है, लेकिन इसमें जो आइसलैंड है वो इसके दक्षिण में पड़ता है, आइसलैंड से वो पास नहीं करता। अभी हम देख लेंगे कहाँ पे कैसे है map में। नॉर्वे के तट पर फियोर्ड्स बनते हैं। आपने इस तरह का टॉपिक पढ़ा होगा जब आप physical geography पढ़ रहे होगे, और नहीं पढ़ा तो पढ़ लेंगे हम बाद में। फियोर्ड्स बेसिकली कुछ नहीं होता, जैसे आपने गॉर्ज पढ़ा होगा, जब आपने पढ़ा होगा कि रिवर्स जब फ्लो करती है, अगर आप पहाड़ी इलाके में रहे हैं, कभी आप गए हैं उत्तराखंड, हिमाचल इस तरफ अगर आप गए होंगे तो आपने गॉर्जेस बने हुए देखेंगे, है ना। तो बेसिकली वो क्या होता है कि जैसे आपके पास रिवर्स, ये रिवर जा रही है, यहाँ पे बहुत ऊंचा पहाड़ है और यहाँ पे बहुत ऊंचा पहाड़ है, और बीच में एक संकरी सी घाटी टाइप की बनाते हुए जा रही है नदी, यानी ऊपर से देखोगे नीचे खाई नजर आएगी, उस तरफ से देखोगे खाई नजर आएगी, और नीचे पे यहाँ पे नदी बह रही होगी एक तरह से, ऐसा समझ लो। और यहाँ बिल्कुल पिलर की तरह पर्वत अपने खड़े होंगे ऐसे करके, और बीचे नीचे गैलरी में आपकी नदी बह रही होगी। तो उस तरह से ये गॉर्ज होता है एक तरह का। इसी तरह की चीज अगर बर्फीले इलाके में हो जाए, यानी कि ये पहाड़ पहाड़ ना हो बल्कि बर्फ के पहाड़ हो जाए, यानी ग्लेशियर हो जाए, एक बात। दूसरा वो नदियां नदियां नहीं हो बल्कि ग्लेशियर हो, ग्लेशियर की नदियां, मतलब आप समझ रहे हो बर्फीली नदियां जो बह रही है वहां से, तो वो काटते काटते जिस तरह का फॉर्म फॉर्मेशन वहां पर करती है उस तरह की चीज को हम फियोर्ड्स कहते हैं। अभी मैं आपको दिखा दूंगा वो कैसे दिखते हैं।
तो नॉर्वे की तरफ ये फियोर्ड्स बहुत मात्रा में पाए जाते हैं, क्योंकि आप जान रहे हो कि वो आर्कटिक सर्कल के पास है, ठंडे इलाके हैं और बर्फ वगैरह वहाँ अच्छी खासी होती होगी, तो फियोर्ड्स वहाँ पे अच्छे खासे अमाउंट में पाए जाते हैं। अभी दिखा दूँ हमें फियोर्ड्स दिखते कैसे, तो आई थिंक आपको हल्का सा समझ में आएगा कि फियोर्ड का विकास हुआ है नॉर्वे के तट पर। और बता भी रखा है कि ग्लेशियर्स यानी हिमानियों, मतलब होता है ग्लेशियर्स यानी बर्फ की नदियां जो होती है, उनके द्वारा निर्मित गहरी घाटियां, गहरी घाटियां ही तो होती थी गॉर्ज भी। तो इसमें कोई भी नया पॉइंट हमें मिला नहीं, बस हमें हल्का सा समझ में आ जाए कि इसकी लोकेशन कहाँ पे। ये होते हैं फियोर्ड्स, आपको दिख रहा होगा ये एक तरह से बर्फीले पहाड़ है, बर्फीले पहाड़ हैं ये, और इस तरफ भी बर्फीला पहाड़ है ये इस तरफ, और इसके नीचे अगर आप थोड़ा आपको दिख पा रहा होगा तो नीचे की तरफ से आपकी कुछ ये इस तरह का एक रास्ता टाइप का बन गया, यहीं से वो बर्फीली हिमानिया यानी कि जिसे ग्लेशियर्स कहते हैं वो बहते हुए जाते हैं और बाद में इस तरह के यहाँ पे निर्माण हो जाते हैं फियोर्ड्स के। ठीक है, अगला है नॉर्थ Europe में, लेकिन उससे पहले अगला पढ़ने से पहले एक बार आपको पिक्चर दिखा दूं तभी आपको समझ में आएगा। इधर देखो आप, वरना आप बोलोगे कर क्या रहे। इधर देखो, ये इलाका आपको दिख रहा है, आप ऑब्जर्व करो सिर्फ ब्राउन ब्राउन इलाके में आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये पर्टिकुलर इलाका ब्राउन ब्राउन हो रखा है। उसके बाद आप देख पा रहे होगे कि ये इलाका भी आपको ब्राउन ब्राउन नजर आ रहा होगा, इसमें आपको ब्राउनिश चीजें नजर आ रही होंगी। इस पर्टिकुलर में ऑब्जर्व करो, आपको इधर भी कुछ कुछ ब्राउन ब्राउन नजर आ रहा होगा। जो मैं बोल रहा हूं प्लीज उतना ही देखो, थोड़ा बहुत हल्का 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 ब्राउन ब्राउन यहाँ पे मौजूद है। अब आप खुद ही सोच लो कि क्या उन्होंने सही नहीं बोला था कि ये नॉर्वे में है, क्या ये स्वीडन का इलाका नहीं है, क्या ये फिनलैंड का इलाका नहीं है, क्या उसके अलावा ये आइसलैंड का इलाका नहीं है, और क्या ये इसके अलावा ब्रिटिश आइल्स नहीं है? क्योंकि ये आप देखोगे ये पूरा का पूरा जो यूनाइटेड किंगडम है बेसिकली वही ब्रिटिश आइल्स है, इसका मतलब ब्रिटिश द्वीप समूह है और इसी इलाके में पाया जाता है। कई बार इन इलाकों को भी नॉर्थ वेस्ट में एज्यूम कर लिया जाता है, लेकिन ये बेसिकली नॉर्थ का इलाका नहीं हो रहा, वेस्ट में तो जरूर ये पड़ता है, लेकिन कई बार आपको ऐसा भी दिख जाएगा, इसको भी अज्यूम कर लिया जाता है कि ये भी नॉर्थ वेस्टर्न अपलैंड्स में आ जाते हैं, लेकिन इसे नॉर्थ वेस्टर्न अपलैंड में बोलना सही नहीं होगा। नॉर्थ वेस्टर्न अपलैंड में जो कुछ मैंने लिखा हुआ सिर्फ उतना ही होगा जितने आपको ऊपर के इलाके दिखाई दे रहे हैं, जहां पर आपको पर्वत टाइप का दिखाई दे रहे हैं, ब्राउनिश कलर आपको दिखाई दे रहा है, आपको map एकदम से समझा देगा मैं कहां की बात कर रहा हूं। तो नॉर्थ वेस्ट आप समझ रहे हो, उत्तर पूर्व पश्चिम उत्तर की तरफ ये जगह पड़ती है। एक बात आपको समझ में आ गई, ठीक है, बहुत बड़ी बातें हमने कही नहीं। और इसी में हमने कहा कि जो नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड है वहां से होकर आर्कटिक सर्कल वहां से पास करता है, यानी आर्कटिक सर्कल कुछ इस तरीके से पास करता है, ये इस तरीके से लगभग लगभग आर्कटिक सर्कल पास करता है और साढ़े छियासठ डिग्री। और उसके बाद ये वाला जो इलाका आपको दिख रहा है आइसलैंड, ये इसके दक्षिण में पड़ जाता है, इसलिए पास नहीं करता। तो कई बार आपको क्वेश्चन डायरेक्ट दिख सकता है कि इनमें से आर्कटिक सर्कल से कौन कौन पास करता है, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, हो सकता है आपको ये ऑप्शन भी दे जाए, आइसलैंड तो ये करता नहीं, denmark वगैरह तो ऑब्वियसली हम समझ ही जाएंगे नहीं करेगा। इसमें कंफ्यूजन हो सकता है आपको कि आइसलैंड करता हो, क्योंकि आपको लगेगा आइसलैंड ऊपर ऊपर है, लेकिन नहीं, आइसलैंड नहीं करता। बस ये छोटा सा एक डाउट हो सकता है, इसलिए मैंने इसे कवर कर दिया। फिनलैंड हजार झीलों का देश है। नॉर्वे वो जगह जहां पे हम कहते हैं अर्धरात्रि का सूर्य आता है, क्योंकि इस समय लोकेशन ऐसी होती है कि लगभग लगभग सूर्य दिखाई देता है आधी रात के समय भी, क्योंकि वहां पर सूर्य का प्रकाश उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे पड़ता रहता है।
अभी हम जो नेक्स्ट टॉपिक अपना देख रहे हैं वो हम देख रहे हैं north European plains. North European plains मतलब सिर्फ ये मैदानी इलाका है, मैदानी इलाका, इन्हें लो लैंड्स भी कह दोगे तो चल जाएगा। बेसिकली नॉर्थ यूरोपियन प्लेन्स मतलब उत्तरी जो यूरोपियन मैदान है। और इसका बहुत सिंपल सा लॉजिक है, ये कहां पे है, अगर मैं आपको सीधे map में पहले दिखा दूं तो ज्यादा बेटर रहेगा मेरे ख्याल से। जितना भी ग्रीन इलाका आपको नजर आ रहा है, अब वो कहां कहां नजर आ रहा होगा, अगर आप ऑब्जर्व करें, मैं सिर्फ पॉइंट आउट कर लेता हूं उसे, ये पर्टिकुलर आपको इलाका ग्रीन ग्रीन नजर आ रहा होगा। तो यूराल जो माउंटेन है उसके इस तरफ का जितना सारा इलाका है और इस तरफ अटलांटिक ओशन है, तो हम कह सकते हैं कि अटलांटिक ओशन यानी अंध महासागर के और जो आपका यूराल पर्वत है उसके बीच में जितना Europe का इलाका ये आपको ग्रीनिश दिखाई दे रहा होगा, ये सारा इलाका जो ग्रीन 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 दिखाई दे रहा है, ये सारा इलाका हम कह सकते हैं कि नदर्न प्लेन है, Europe के नदर्न प्लेन का इलाका है। तो बहुत ईजी है बिल्कुल, जो ग्रीन ग्रीन दिखाई दे रहा है, ग्रीन मतलब सर ग्रीन ग्रीन मतलब हरा फील्ड है, तो फील्ड मतलब मैदान टाइप का है, लो लैंड है। तो लो लैंड का हमें हिसाब किताब समझ आ गया। अच्छा, इसको देख के क्या आपको समझ में आ रहा है कि इसका जो ये वाला इलाका है ये वाइडर है, चौड़ा है, जबकि इस तरफ का इलाका पतला होते रह रहा है। क्या मैं समझ सकता हूं कि जब मैं ईस्ट की तरफ जाऊंगा और ये वाला इलाका वेस्ट का हो गया, तो ईस्ट की तरफ ही कंपेरेटिवली चौड़ा है और वेस्ट की तरफ ही कम वैसा है। तो ये आप थोड़ी सी बात ध्यान रख सकते हो। अगर हमने map वगैरह की अच्छी समझ है तो ये क्वेश्चन हमें याद नहीं करने पड़ेंगे और एग्जाम में आ जाएंगे और हम आराम से इनका आंसर लिख देंगे। हमें एकदम समझ में आ रहा है कि ये जो शेप बन रहा है कुछ इस तरह का है कि ये नीचे की तरफ तो यहाँ की तरफ पश्चिम की तरफ पतले होते रह रहे हैं, जबकि पूर्व की तरफ ये चौड़े होते रह रहे हैं, क्योंकि आप जानते हो वहां के साथ ये फैल रहे हैं। तो ये एक छोटा सा फैक्ट आपको इसकी रिगार्डिंग पता चल गया नॉर्थ प्लेन के रिगार्डिंग। इसके बारे में और क्या पता चल रही बात सर, ये जो नॉर्दर्न प्लेन्स है ना, ये जो आपने अभी थोड़ी देर पहले देखा, देखा जो Scandinavian जो कंट्रीज वगैरह हैं, जो Scandinavian प्रायद्वीप उसके नीचे है, यानी कि जो अभी थोड़ी देर पहले हमने नॉर्थ वेस्टर्न प्लेन हाईलैंड्स पढ़े, यानी पश्चिमोत्तर उच्च भूमि के बारे में जो अभी हमने पढ़ा, उसके दक्षिण में पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे? पढ़ रहे। याद करने वाली बात नहीं है, map अगर आंखों के सामने तो हम हर चीज का जवाब दे देंगे। अब एक एक करके कितना याद कर लोगे आपकी दक्षिण में कहाँ है, उसके नीचे पढ़ रहे नहीं पढ़ रहे, पढ़ रहे सर। तो इसका मतलब कभी क्वेश्चन आ गया कि ये पश्चिमोत्तर जो इलाका है उसके ऑब्वियसली सर पश्चिमोत्तर के ये दक्षिण में पड़ते हैं। अभी जो ये इलाका है मेडिटेरेनियन सी, उसके उत्तर की तरफ ये पड़ते हैं, यानी भूमध्य सागर के ऊपर है। और दूसरा जो अभी हमने इससे पहले पश्चिमोत्तर हाईलैंड्स पढ़े, यानी कि नॉर्थ वेस्ट हाईलैंड्स पढ़े हैं, उसके दक्षिण के बीच में पाए जाते हैं। तो इसमें Europe का मध्य भाग कवर हो जाता है, Europe का कुछ पूर्वी भाग और कुछ कुछ पश्चिमी भाग भी कवर हो जाता है। तो आपको ये समझ में आ गया आई थिंक। अब इसको एक बार रिटर्न में देख लेते हैं क्या कहना चाह रहे हैं इसके बारे में, कुछ पॉइंट अगर छूट गया हो तो। उत्तर पश्चिमी उच्च भूमि के दक्षिण में यूराल पर्वत से लेकर, ठीक है सर, अटलांटिक ये हमने डिस्कस कर लिया, पश्चिम की अपेक्षा पूर्व में अधिक चौड़ाई ये भी हमने डिस्कस कर लिया। आ, अच्छा, इसके उत्तर में श्वेत सागर है, पश्चिम उच्च भूमि है, ठीक है, दक्षिण में मिडिल हाईलैंड्स है, ठीक है। अभी मैंने मिडिल हाईलैंड्स जानबूझ के आपको बोला नहीं क्योंकि हाईलैंड्स मैंने डिस्कस नहीं की है, लेकिन मोटा मोटा ये बात गलत तो नहीं है ना कि मेडिटेरेनियन सी इसके दक्षिण में है, नहीं सर गलत नहीं है। मेडिटेरेनियन सी के उत्तर में पड़ते हैं, कौन किसकी मैं बात कर रहा हूँ, प्लेन्स की बात कर रहा हूँ, और साथ में जो अपने हाईलैंड्स हमने पढ़े नॉर्थ वेस्ट वाले उसके साउथ में पड़ते हैं। दूसरा उन्होंने जो श्वेत सागर बोला, ऑब्वियसली वो श्वेत सागर यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है कि बाई चांस कभी कोई पूछ ले, श्वेत सागर के भी ये दक्षिण में ही पड़ते हैं ऑब्वियसली, क्योंकि ये ग्रीन ग्रीनरी जो आपको दिख रही है व्हाइट सी के नीचे की तरफ पड़ रही है।
ठीक है, आई थिंक आपको इतना समझ में आ चुका है। अभी हम देख लेते हैं और क्या है। यह मैदान समतल होने के कारण प्राकृतिक संसाधनों से समृद्ध है, यानी कि जैसे कोयला हो गया या फिर पेट्रोलियम वगैरह हो गया, अच्छी मात्रा में यहाँ पर ये मिल जाता है। किस इलाके में? इस पर्टिकुलर नदन वाले इलाके में, क्योंकि ये समतल है इसलिए यहाँ से खोदना, खुदाई करना आसान है। क्योंकि पहाड़ी इलाके अगर होंगे तो पहाड़ को कितना गहरा खोद दोगे आप, लेकिन खुद जो मैदान है, मैदान का मतलब जो सी लेवल के नजदीक है, और जो सी लेवल के नजदीक है यानी मतलब थोड़ी दूरी पे अंदर जाने पे आपको खनिज वगैरह मिलने लग जाएंगे, इसलिए थोड़ा उस तरीके से इनरिच है मिनरल्स वगैरह में। ठीक है, तो आपको एक बात भी समझ में आ गई नॉर्थ यूरोपियन प्लेन का इलाका कौन सा है। ठीक है, अगर आप इसको यहां पर देखने की कोशिश करो तो ये map भी बहुत ब्यूटीफुल map है, अभी मैं इस पर डिस्कस करूंगा, पहले मैं नेक्स्ट टॉपिक पढ़ा लेता हूं। सेंट्रल अपलैंड्स बहुत छोटा सा टॉपिक है। सेंट्रल अपलैंड्स क्या है? इस क्षेत्र में विविध पर्वत और पठारों का विस्तार पाया जाता है। ठीक है, देख लेंगे अभी। इसका विस्तार मध्य Europe में है, पश्चिमी फ्रांस, थोड़ा प्लीज ध्यान से समझने की जरूरत है, उसके बाद बेल्जियम, फिर दक्षिण जर्मनी, चेक गणराज्य, उत्तरी स्विट्जरलैंड और ऑस्ट्रिया का जो इलाका है वो इस पर्टिकुलर इलाके में पड़ता है। यानी पश्चिमी फ्रांस का मतलब वेस्टर्न फ्रांस का इलाका, बेल्जियम का इलाका, सदर्न जर्मनी का जो पार्ट है, चेक गणराज्य जिसे बोहेमिया भी कहते हैं, तो बोहेमिया और उत्तरी, पुराना नाम था इसका, और उत्तरी स्विट्जरलैंड और ऑस्ट्रिया, ये कुल इलाके जो होते हैं ये इसके अंतर्गत आते हैं, सेंट्रल अपलैंड्स के अंतर्गत। अगर आप थोड़ा देखने की कोशिश करो, ये जो इलाका आपको नजर आ रहा होगा, ये ये ब्राउनिश इलाका, ये कुछ ब्राउनिश इलाका आपको नजर आ रहा होगा, यहां पर ये आपको कुछ ब्राउनिश इलाका नजर आ रहा होगा। कौन सा इलाका है? पश्चिमी फ्रांस का इलाका, क्या आपको दिख रहा है? इसके अलावा ये जो इलाका आपको पर्टिकुलरली दिखाई दे रहा है जिसमें मेरा पॉइंटर चल रहा है, ये स्विट्जरलैंड वाला इलाका है जहां जूरा पर्वत है, जहां से आप जानते होंगे आ, आ, एक आ, झील है वहां पे, कौन सी झील है? आप स्विट्जरलैंड के पास झील है ना, तो वो जो झील वगैरह है यहाँ पर, वो सब झीलें यहाँ पर है। लिंचस्टीन का इलाका आसपास में, ये इलाका कौन सा है? फ्रांस। आप जानते हैं कि ये अपना फ्रांस है, ये फ्रांस का इलाका है। तो इस फ्रांस का हम कह सकते हैं दक्षिण का कुछ इलाका कवर हो रहा है, थोड़ा बहुत पश्चिम का इलाका कवर हो रहा है। तो ये जो मिडिल मिडिल में हमें दिखाई दे रहा है थोड़े बहुत पहाड़ वगैरह उठे हुए, ये ये वाले इलाके नहीं, ये वाले इलाके नहीं, थोड़ा ध्यान से जरा, ठीक है। तो जो मिडिल मिडिल में हमें इलाके दिखाई दे रहे हैं वो, अगर मैं इसको आपको थोड़ा दिखाऊं, इसमें मैंने लिख रखा है पश्चिमी फ्रांस का इलाका बेल्जियम का। बेल्जियम आप सभी जानते हैं कि बेल्जियम ये पर्टिकुलर इलाका जो है बेल्जियम का है, ये पर्टिकुलर इलाका, पेन नहीं चल रहा, एक सेकेंड, इसमें दिखा देता हूं, इस map पे सही रहेगा। ये बेल्जियम का इलाका इस तरीके से आप समझ पा रहे हो, यहाँ पर है, ऊपर नीदरलैंड का इलाका है, तो कुछ कुछ इलाका इसका भी कवर हो गया। पश्चिमी फ्रांस का इलाका, ये पायरनीस जो पर्वत है, पैरनीस पर्वत कहते हैं, ये फ्रांस और स्पेन के बीच में बनता है, बाउंड्री बनाता है उसकी पैरनीस पर्वत, इंपॉर्टेंट अभी डिस्कस करेंगे इसे। तो कुल मिलाकर ये पर्टिकुलर इलाका जो बीच बीच का इलाका है, यानी जो ना ऊपर की तरफ है जो नीचे ना नीचे की तरफ है, बीच बीच में जो प्लेन्स के बीच में मौजूद है पहाड़ी इलाका, उसी को हमने मिडिल हाईलैंड्स कह दिया। इसमें कोई बहुत ज्यादा आपको खास याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ध्यान रखना कि हाँ कुछ है, मतलब ये ध्यान रखोगे कि कुछ इलाका है ये जिसका नाम हमने लिया मध्यवर्ती उच्च भूमिया, कुछ पठार है, कुछ पर्वत वगैरह यहाँ पर है। अच्छा, इंपॉर्टेंट जो इसमें है वो पहले मैं डिस्कस कर लेता हूँ थोड़ी सी कुछ चीजें। इसमें फ्रांस, फ्रांस का मध्यवर्ती पठार जिसे सेंट्रल मैसिफ कहते हो, और उसके बाद देखो फ्रांस का मध्यवर्ती पठार है, दूसरा स्पेन और पुर्तगाल का मेसेटा पठार है। आपने स्पेन की राजधानी शायद आपको पता होगा मैड्रिड है। देखो मैं आपको दिखाता हूं, स्पेन की जो राजधानी है ना वो है मैड्रिड, और ये जो मेसेटा पठार है, आपको मेसेटा का पठार दिखाई दे रहा होगा, जैसे आपको दिख रहा होगा कैसा क्या, चलो ठीक है मेसेटा ही बोलते हैं इसे। तो मेसेटा का जो ये पठार आपको नजर आ रहा होगा, इसी के मध्य भाग में लगभग लगभग स्पेन की राजधानी जो कि मैड्रिड है वो यहीं कहीं पर बसी हुई है। तो मेसेटा का पठार जो है ये एग्जाम्पल है किसका, वो जो मध्यवर्ती वाले भाग है, जो मैं आपको बोल रहा हूं कि जो बेसिकली मिडिल हाईलैंड्स का पार्ट है, उसका एग्जाम्पल सबसे पहले कौन हो गया, मेसेटा का पठार। मेसेटा के पठार में ही आपका कौन मौजूद है, स्पेन की राजधानी है। उसके अलावा आप देख सकते हो मैसिफ सेंट्रल, ये फ्रांस का जो मध्यवर्ती इलाका है वहां पे मैसिफ का पठार मौजूद है। तो मैसिफ पठार हो गया या मेसेटा हो गया, ये दोनों के दोनों एग्जाम्पल हैं आपके मिडिल हाईलैंड्स के। तो मिडिल हाईलैंड्स में कुछ याद आए ना आए, दो तीन चीजें याद आ जानी चाहिए जो कि मैंने यहां पर लिखी हुई है। जर्मनी का black forest, हम बाद में देखेंगे किस तरीके से डेन्यूब रिवर वगैरह और जो रिवर्स होती हैं वो black forest से निकलती हैं। आपने अगर पहली बार नाम सुना होगा चिंता मत करना, ये नाम दस बार आने वाले हैं। तो जर्मनी में यहीं कहीं पे black forest अपना मौजूद है और उस black forest को भी हम इसका ही पार्ट लेते हैं। किसका पार्ट लेते हैं, मिडिल हाईलैंड्स का पार्ट लेते हैं। तो आप ना डेफिनेशन में कुल मिला के जूरा पर्वत, ये जूरा पर्वत जो स्विट्जरलैंड के पास है, और मेरे ख्याल से आपको सिर्फ चार चीजें हो सकेगा तो आप याद रखेंगे प्लीज। बहुत इंपॉर्टेंट ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन थोड़ा सा एक अंडरस्टैंडिंग पर्पस के लिए याद रखो ताकि आगे हम लिंक कर सके। कौन कौन सी, एक आपको मेसेटा का पठार याद रखना है और कहां पर है ये ऑब्वियसली हमें समझ में आएगा जब हम map देखेंगे बार बार, स्पेन में मौजूद है। उसके बाद मैसिफ सेंट्रल जो कि फ्रांस में मौजूद है। उसके बाद black forest यहां लिखा हुआ नहीं दिख रहा, दिख रहा, लेकिन black forest और जूरा पर्वत का जो इलाका है वो पर्टिकुलर इलाका ये वाला है, जर्मनी और स्विट्जरलैंड का जो इलाका पड़ता है। जर्मनी के इलाके में आपका black forest आ जाएगा और स्विट्जरलैंड जो आ जाएगा वो आपका स्विट्जरलैंड के इलाके में जूरा पर्वत पड़ जाएगा। ठीक है, आप मेरी बात शायद समझ चुके होंगे, समझ गए कि नहीं समझे? ठीक है, तो I think आपको मेरी बात समझ में आ गई। तो इस तरीके से जब भी कोई मिडिल हाईलैंड्स के बारे में पूछे तो आप ये बताएंगे, रिवीजन मैं भी करा दूंगा आपको, चिंता मत करो। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बोला कि black forest से ही आपकी कुछ नदी है, डेन्यूब जहां तक मैं गलत नहीं हूं यहीं से निकलती है। उसके अलावा राइन रिवर है, रोन रिवर है, एल्बे है, विस्तुला, ये अलग अलग रिवर्स है, हमें डिटेल में इनको पढ़ना है कि कौन कौन सी कहां कहां से जाती है। जैसे राइन रिवर है तो राइन रिवर आपकी लिंचस्टीन से जाएगी, स्विट्जरलैंड से जाएगी, जर्मनी से जाएगी, इस तरीके से फ्रांस वगैरह से, ऑस्ट्रिया से जाएगी। तो हम ये देखेंगे सारे इलाके इसी पर्टिकुलर सेंट्रल अपलैंड्स में पड़ते हैं। ठीक है, ऐसी एल्बे रिवर है हमारे पास, विस्तुला रिवर है, विस्तुला है जो कि पोलैंड की तरफ से जाएगी, एल्बे है, रोन रिवर है। इन रिवर्स को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन ये कहना ये चाह रहे हैं कि ये सारे रिवर्स का जो ओरिजिनेशन होता है इन्हीं पहाड़ों से होता है, क्योंकि black forest इसमें एक इंपॉर्टेंट पर्वत है। अभी वॉस्जियस पर्वत फ्रांस का जो है यहाँ पे मौजूद है, वो भी एक इंपॉर्टेंट पर्वत है, तो वो इस, इसी के इलाके में पड़ते हैं। तो आप चार एग्जाम्पल याद रखो मिडिल उसमें पहाड़ों में नाम, एक मेसाटा का पठार याद रखो जो कि स्पेन में पड़ता है, मैड्रिड उसी पे बनी हुई है। उसके बाद आप याद रखोगे जो आ, मिडिल मैसिफ का जो इलाका है, सेंट्रल मैसिफ का इलाका जो फ्रांस में पड़ता है, सेंट्रल मैसिफ का पठार।
black forest और जूरा पर्वत। चार प्लीज आप मेरे लिए याद रख लो, चार चीजें बस। ये सेंट्रल अपलैंड्स के इलाके हैं या मिडिल अपलैंड्स के इलाके हैं, इसको इंग्लिश ट्रांसलेशन आप बगल में देख लेना, ठीक है। अभी हल्का हल्का समझ में आ गया कुछ। अच्छा, अब आता है लास्ट और इंपॉर्टेंट अल्पाइन रेंज। मैं चारों को जाते जाते रिवाइज करा दूंगा, डोंट वरी, एक map में चारों को रिवाइज करा दूंगा, सारे नाम ले लूंगा, चिंता मत करो, आराम से देखो। अल्पाइन श्रेणी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपने कभी सुना होगा alpine contries होती हैं। alpine contries, आठ कंट्रीज बेसिकली alpine contries में आती है। कभी कभी तो डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है इनमें से कौन सी alpine contries है या कौन सी कौन सी नहीं है। ऐसा क्वेश्चन डेफिनेटली UPSC में पूछा जा सकता है। आपको कंट्रीज के नाम दे देंगे, पूछेंगे कितनी है इनमें से, तीन है, चार है, पांच है, ऐसे टाइप से आपको ऑप्शन दिए जा सकते हैं। लेकिन अगर हमें क्लैरिटी रहेगी तो हमें समझ में आ जाएगा। देखो, सबसे पहले Europe के दक्षिण और भूमध्य सागर के उत्तर में स्थित है। इसका विस्तार अटलांटिक महासागर से कैस्पियन सागर तक का है। यानी कुल मिलाकर जिस पर्टिकुलर इलाके की ये बात कर रहे हैं अल्पाइन रेंज की, वो बोल रहे हैं कि ये ना इसके तो ऊपर है मेडिटेरेनियन उसके, और Europe का सदर्न पार्ट है। यानी कि बेसिकली ये Europe के इस पार्ट को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि अल्पाइन रेंज ये वाला पार्ट है। आप मेरी बात समझ पा रहे हैं थोड़ा थोड़ा? यानी भूमध्य सागर के उत्तरी हिस्सा जो है और Europe का जो दक्षिणी हिस्सा है उसको इन्होंने कहा कि ये अल्पाइन रेंज का इलाका है। अब हम देखते हैं इसके आगे बात। ये नवीन मोड़दार पर्वतों के उदाहरण है, ठीक है, हम समझ गए, फोल्ड जो फोल्ड माउंटेन्स होते हैं उनके एग्जाम्पल हैं। और इसमें माउंट ब्लांक, देखो माउंट ब्लांक इसमें क्या है ना, एक alps पर्वत पड़ेगा। माउंट alps पर्वत बेसिकली अल्पाइन रेंज में पड़ने वाला एक पर्वत है। मैं डिस्कस करूंगा अभी डिटेल से, सिर्फ रीडिंग कर रहे हैं अभी। ये जो अपना Europe है ना, Europe की सबसे ऊंची चोटी एक है, उसका नाम है एल्ब्रुस। एल्ब्रुस जो है ये Caucasus पर्वत में मौजूद है, अभी हम आगे पे देख लेंगे। Caucasus पर्वत याद आ रहा है, ब्लैक सी और कैस्पियन सी के बीच का इलाका याद आ रहा होगा आपको कि मैं कहता था कि ये ब्लैक सी है और ये आपका इस तरीके से कैस्पियन सी है, उसके बीच का जो इलाका था याद करो Caucasus पर्वत का इलाका है जो टर्की के ऊपर वगैरह मौजूद है, तो आपको याद रहेगा। तो कहने का मतलब उस Caucasus पर्वत में Europe की सबसे ऊंची चोटी माउंट एल्ब्रुस है, लेकिन Europe की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है माउंट ब्लांक। आपको दिखाई दे रहा होगा ये माउंट ब्लांक लिखा हुआ है, चार हजार कुछ की है, वो पांच हजार कुछ की है, लेकिन ये फ्रांस की सबसे ऊंची है होगी ऑब्वियसली, क्योंकि दूसरे नंबर पर तो ये आई गई है, है ना। तो Europe में दूसरे नंबर पे तो ये आई गई है, तो पहले पे तो क्योंकि Caucasus पर्वत वाली है, मैंने आपको बता दिया GENERAL KNOWLEDGE के लिए, तो दूसरे पे ऑब्वियसली है, और फ्रांस की सबसे ऊंची चोटी है माउंट ब्लांक इसका नाम है। तो ये alps पर्वत की चोटी है, जैसे हिमालय की चोटी एवरेस्ट टाइप में। तो alps पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है, Europe की दूसरी है, क्योंकि पहली मैंने बताया आपको कौन सी है, एल्ब्रुस है जो कि Caucasus पर्वत में है, और फ्रांस की सबसे ऊंची है ऑब्वियसली। तो माउंट ब्लांक कहां पे है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखना, फ्रांस में है। एक बात। दूसरी बात, माउंट ब्लांक किसका हिस्सा है, alps पर्वत का हिस्सा है, alps पर्वत का हिस्सा है। दूसरी बात। तीसरी बात, ये alps पर्वत का हिस्सा है, इसीलिए इसे अल्पाइन सीरीज बोला जाता है। अल्पाइन आप समझ पा रहे होंगे alps से रिलेटेड है।
गॉट इट? आपने कभी सुना होगा अल्पाइन किस्म की वनस्पति वगैरह, वो इससे ही रिलेट किया जाता है कि इस तरह की वनस्पतियां, इस तरह का वेजिटेशन जहां पाया जाता है। फिलहाल alps पर्वत का विस्तार जहां पे होता है उन्हें हम alpine contries कहते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। alpine contries में आपके पास आएगा इनमें से कौन सी अल्पाइन है। मैंने उसके लिए हल्की सी ट्रिक भी आपके लिए बना रखी है। फिलहाल ये लिखा हुआ मैंने एस फॉर इसमें हो गया स्लोवानिया, स्लोवाकिया नहीं स्लोवानिया, ध्यान रखना स्लोवानिया। उसके बाद स्विट्जरलैंड, लिंच, अच्छा इसके अकॉर्डिंग बताता हूँ, स्लोवानिया, लिंचस्टीन है, आई फॉर इटली है, एम फॉर आपके पास मोनाको है, मोनाको बिस्किट होता है ना उस तरह का, मोराको, मोरक्को नहीं, मोरक्को फ्रांस में मोनाको। उसके बाद एस फॉर है स्विट्जरलैंड हो चुका है तो एस फॉर आपका बचेगा स्लोवानिया, ए फॉर आपके पास ऑस्ट्रिया हो गया, जी फॉर जर्मनी और एफ फॉर फ्रांस हो गया। तो I hope आपको ये समझ में आ गया। स्लिम सा ग्रैंडफादर है, स्लिम सा ग्रैंडफादर, तो आपको याद आएगा कि ग्रैंडफादर जो है वो स्लिम से हो रखे, इसलिए स्लिम सा ग्रैंडफादर हमारी alpine contries को ले लेगा, यानी जो alps पर्वत जहां जहां से गुजरता है बेसिकली ये वो वाला इलाका हो जाएगा। आई थिंक आपको समझ में आया। आठ कंट्रीज मौजूद है, slim S L I M, slim, S for Slovenia, L for Liechtenstein, I for Italy, M for आपके पास मोनाको, और उसके बाद स्लिम सा एस फॉर आपका स्विट्जरलैंड हो गया क्योंकि एस फॉर स्लोवानिया पहले हो गया था, ए फॉर ऑस्ट्रिया और जी एफ यानी कि ग्रैंडफादर का मतलब जर्मनी फ्रांस हो गया, ठीक है। और यहाँ कई नदियों का उद्गम है, देखेंगे हम कैसे कैसे उद्गम है, क्या क्या चीजें होती है वो हम बाद में देखेंगे, इसको टेंशन में मत लो अभी बस, ठीक है। इसमें मैंने एक पॉइंट लिखा हुआ कि आपको रीड इन, ये हिंदी का इंग्लिश ट्रांसलेशन नहीं है, इसमें दोनों में अलग अलग कुछ ना कुछ खास खास पॉइंट लिखे हुए हैं, जगह के आधार पर मैंने ऐसा किया, तो आई थिंक आप समझ गए होंगे। अब इंग्लिश वाला भी एक बार रीड कर लो क्योंकि वो अलग चीज है इस बार लिखी हुई। देखो अपनी फीलिंग थोड़ी सी और अच्छी बढ़े इसके लिए मैंने लिखा हुआ कि the Alps mountains include ranges in the Italian and Balkan peninsula, northern Spain and southern France. अब मैं इसको एक बार आपको समझा देता हूं ये क्या क्या बोलना चाह रहे हैं। map मिल जाता ना Europe का तो मजा आ जाता। चलो मिल गया, मिल गया। अब देखोगे इटली प्रायद्वीप कौन सा है, ये पर्टिकुलर इलाका इटली का प्रायद्वीप है, ये पर्टिकुलर इलाका इटली का प्रायद्वीप है। एक बात तो ये कहना चाह रहे हैं कि ये एक तो इटली के इलाके में पाया जाता है, ठीक है, इटली के इतने इलाके में मोस्टली ये देखा जाता है, alps पर्वत की हम बात कर रहे हैं, उसके विस्तार की बात कर रहे हैं। दूसरा उन्होंने कहा balkan प्रायद्वीप, ये मैंने आपको पहले भी बोला कि ये वाला जो प्रायद्वीप आपको दिखाई दे रहा है बेसिकली ये balkan प्रायद्वीप है। ये countries Romania, Bulgaria, Slovenia, Slovakia, ये सब की सब किसकी है, balkan प्रायद्वीप। तो ये क्या कहना चाह रहे हैं, अगर आप इसको पढ़ोगे जो उन्होंने लिखा हुआ है, इसमें उन्होंने कहा कि ये इटालियन और balkan peninsula में पाया जाता है, ठीक है, और नदर्न स्पेन और सदर्न फ्रांस में पाया जाता है। नदर्न स्पेन और नदर्न स्पेन यानी कि कुछ कुछ ये वाला इलाका नदर्न स्पेन का इलाका और सदर्न फ्रांस का इलाका ये ये इलाका। तो अगर हम पिक्चर को थोड़ा समझने की कोशिश करें कि इलाका किस तरीके का बन रहा होगा, तो ये वाला जो इलाका है, ये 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 जो इलाका आपका कवर हो रहा है, ये बेसिकली इनका कहने का मतलब है कि ये अल्पाइन रेंज वाला इलाका है। अगर हमारे पास map हमें मिल जाए, आउटलाइन map, तो उसमें भी शायद दिख जाएगा। देखिए आउटलाइन map में आपको समझ में आ रहा होगा कि इसमें ये इलाका जो दिख रहा है, यानी कि यहां से होते हुए इनका कहने का मतलब है ये जो इलाका दिख रहा है, इवन ये पूरा, ये भी पूरा, इवन ये पूरा यहां तक का, ये सारा इलाका अल्पाइन रेंज में कवर होगा।
अब हम एक एक करके थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का सा देखने की कोशिश करते हैं चीजों को, फिर मैं आउटलाइन map में आऊंगा और फाइनली पूरा का पूरा रिवीजन आपका करा दूंगा, लेकिन पहले एक बार हल्का हल्का देख लो आप, ठीक है। आई होप आपको चार चीजें जो मैंने बताई वो समझ में आ गई उन alpine contries की पोजीशंस मैंने यहां पर दिखा दी है, कौन सी किस जगह पाई जाती है। मैंने बताया स्लिम सा जीएफ याद रखना है, S for Slovenia, L for Liechtenstein, I for Italy, M for Monaco, G, आ, उसके बाद स्लिम सा एस फॉर आपका स्विट्जरलैंड, ए फॉर ऑस्ट्रिया और G for Germany, F for France. तो इन इन जगहों से होकर वो जाता है। अगर आपको map दि, दिखा दूं मैं थोड़ा सा, उससे आइडिया लग जाएगा आपको ना। इस map में ही आप देख लो, जो जो चीजें आपने बोली हैं तो उससे एक आइडिया लग जाता है अपने आप को कि कहां कहां पर ये मौजूद है, ठीक है। आ, तो हमने क्या बोला, एस फॉर स्विट्जरलैंड, सबसे पहले हमने बोला अल्पाइन का स्विट्जरलैंड की तरफ, तो ठीक है स्विट्जरलैंड का इलाका ये वाला हो गया, कुछ इलाका फ्रांस का हो गया, तो कुछ कुछ इलाका फ्रांस का भी हमने ले लिया। एल फॉर लिंचस्टीन का इलाका, ये लिंचस्टीन इसमें दिख नहीं रहा, यहीं कहीं पर लिंचस्टीन अपना होगा। और उसके बाद जर्मनी का कुछ इलाका, तो जर्मनी का कुछ इलाका भी कवर कर लो। उसके बाद इन्होंने कहा स्लोवानिया का इलाका, स्लोवानिया अगर आप देखोगे, स्लोवानिया ये वाला इलाका स्लोवानिया का, इसमें आपको अगर दिख रहा होगा ये स्लोवानिया का इलाका हो गया, तो S L M S A, A for Austria का इलाका, ये ऑस्ट्रिया का इलाका भी कवर हो गया। और उसके बाद जर्मनी का और फ्रांस का इलाका हमने ऑलरेडी कवर कर लिया। कुछ छूट गया क्या? एस फॉर स्लोवानिया हो गया, एल फॉर लिंचस्टीन हो गया, आई फॉर इटली का इलाका, इटली का इलाका भी ये कवर हो गया, और आई फॉर इटली हो गया, स्लिम एम फॉर हो गया मोनाको, मोनाको का इलाका, यहाँ कहीं पे मोनाको का इलाका, और उसके बाद एस फॉर स्विट्जरलैंड भी हो गया, ए फॉर ऑस्ट्रिया, ठीक है, मोस्टली सबके सब हो गए। तो इस इलाके को मेनली इन्होंने कहा कि ये वाला जो इलाका है, मेनली ये वाला इलाका, ये वाला वाला इलाका अल्पाइन रीजन का इलाका कहलाता है, मेन मेन, ठीक है। थोड़ा थोड़ा विस्तार सब जगह, लगभग अच्छी खासी रेंज है इसकी, 1200 किलोमीटर या ऐसा कुछ किलोमीटर की रेंज में पाया जाता है। बाद में देख लेना आप इस चीज को, इस फैक्ट को कितना कितना है। The region includes the mountains of the Alps mountains, Pyrenees. Pyrenees क्यों बोला? पायरेनीज पहले देख लो कि पायरेनीज पर्वत कहां पे पाए जाते हैं। पायरेनीज पर्वत ये वाले पर्वत हैं जो स्पेन और फ्रांस के बीच की सीमा बना रहे हैं। देखो इस map में अगर आप थोड़ा सा नजर मारोगे, मैं आपको यहां पे भी पॉइंट आउट करते रहता हूं, ये जो इलाका आपको दिख रहा होगा ये माउंटेन वाला, ये पायरेनीज पर्वत है जो स्पेन और फ्रांस के बीच में मौजूद है। उन्होंने कहा एक तो वो alps पर्वत का इलाका हो गया, पैरेनीज पर्वत का इलाका हो गया, और सर और कौन सा कह रहे हो? और कह रहे हो इसके बाद ये कह रहे हैं डिनारिक alps का इलाका, डिनारिक alps का इलाका और बाल्कन्स, और उसके बाद कार्पेथियंस हाई हाई जो हाई एलिवेशंस है, यानी कि मैं आपको बता देता हूं ये इलाके कौन कौन से हैं। देखो ये आपको पर्टिकुलर एक इलाका नजर आ रहा होगा, ये कार्पेथियन माउंटेन्स है, कार्पेथियन माउंटेन्स। ये जो रेंज है Scandinavia के बाद सबसे लंबी रेंज कार्पेथियन माउंटेन्स की ही रेंज है। ये भी आपका लगभग सात कंट्री से जाता है, इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूं। अगर आप मेरी बात थोड़ा समझ रहे होंगे, अब मैं रिवीजन धीरे धीरे कराने लग जाऊं, देख, देखने लग जाऊं।
देखो ये जो इलाका आपको नजर आ रहा होगा ना, ये जो कंट्री आपको नजर आ रही है, ये चेक गणराज्य है, सीजेक रिपब्लिक जिसे कहते हो या जिसे चेक रिपब्लिक कहते हो आप। इसका पुराना नाम बोहेमिया है। तो कुल मिलाकर ये जो चेक रिपब्लिक आपको दिखाई दे रहा होगा, ये जर्मनी जो है उससे स्वतंत्र बेसिकली है, लेकिन जर्मनी से सटा हुआ इलाका चेक गणराज्य का है। और इसके बगल में आपको चेक जो इलाका दिख रहा है ये पोलैंड का इलाका है। तो ये पोलैंड है, ये चेक गणराज्य का इलाका है। दो बात मैं उन्हीं को सिर्फ पॉइंट आउट कर रहा हूं जहां से ये पर्वत जाएगा, जिस पर्वत की हम बात कर रहे हैं, ठीक है ना। ठीक है, हम बात कर रहे हैं कार्पेथियन माउंटेन्स की। हाँ अभी दिखाता हूं आपको कहां है। उसके बाद थोड़ा सा आप जैसे ही नीचे पे उतरोगे, ये वाला इलाका आपका स्लो, स्लोवाकिया का इलाका है, अभी कवर कर देख लेंगे, इसे चेक कर लेंगे। ये वाला इलाका जो है ये यूक्रेन का इलाका है, आप समझते हो ये यूक्रेन का इलाका है, ये जो आपको नजर आ रहा है। उस यूक्रेन के बाद अगर हम थोड़ा सा और नजर मारें तो हमें दिखेगा ये वाला इलाका जो आपको नजर आ रहा होगा, ये वाला इलाका है आपका बुल्गारिया का, नहीं रोमानिया का इलाका है, ये रोमानिया का इलाका है। और उसके बाद यहाँ कहीं पे आपके पास सर्बिया का इलाका है, ये आपके पास लगभग लगभग सर्बिया का इलाका है, सर्बिया का। अब मैं आपको एक बार इसको map में दिखा देता हूँ, उसके बाद हमें थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा और कंट्रीज के नाम भी एक बार मैं आपको पढ़ा दे रहा हूँ, आराम से पढ़ना प्लीज। मुझे पता है चीजें थोड़ी फैल गई हैं, हम ही इसे सही करेंगे, इसलिए थोड़ा सा वेट करना। देखो कुल मिला के इसमें जो कार्पेथियन हाई वाली, हाई कार्पेथियन के बारे में बताया गया है, आप देख सकते हो जिन कंट्रीज के बारे में बात कर रहा था, लगभग पोलैंड को कवर करती है, कुछ चेक रिपब्लिक का इलाके को कवर करता है वो माउंटेन, अभी आपको दिखेगा अभी map में। ये स्लोवाकिया के इलाके को लेती है, थोड़ा बहुत वो रोमानिया के इलाकों को लेती है, कुछ वो यूक्रेन के इलाके को लेती है, एक दो तीन चार कितने हो गए, पांच हो गए। उसके बाद ये वाला इलाका जो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे स्लोवेनिया का इलाका, और उसके बाद एक फाइनली कितने हो गए, one two three four five six हो गए ना, और हंगरी का इलाका, नहीं सॉरी हंगरी का नहीं सर्बिया का, क्योंकि हंगरी में फील्ड है, हंगरी में बेसिन बनता है, वहां माउंटेन नहीं है, सर्बिया का इलाका। लगभग लगभग मोटे मोटे इन जगहों पे वो माउंटेन फैला हुआ इस तरीके से, जो जिस माउंटेन की मैं बात कर रहा हूं, और इसी माउंटेन का नाम है, तीन हो गए चार पांच है, इसी माउंटेन का नाम है कार, कार्पेथियन माउंटेन। अगर आप देखोगे लगभग आपको इस तरह की शक्ल यहाँ पे दिखाई देने लगेगी, लगभग ये आपको दिखाई दे रहा होगा कुछ कुछ। ये आया यहां से, ये कौन सा इलाका था, चेक गणराज्य के इलाके से आया, उसके बाद थोड़ा पोलैंड से होते हुए यूक्रेन की तरफ जा रहा है, फिर वहां से टर्न ले रहा है रोमानिया के इलाके की तरफ, थोड़ा बहुत सर्बिया के इलाके की तरफ वो जा रहा है, और बीच में आपको यहां पर दिख रहा होगा ये जो मैंने अभी इलाका बनाया इसको मैं व्हाइट कलर कर रहा हूं, ये आपको ग्रीन कलर का प्लेन नजर आ रहा होगा, तो ये हंगरी का प्लेन है, हंगरी का बेसिन इलाका है, आप समझ पा रहे हो, Hungary the great the great basin of Hungary है वो, ठीक है। अभी मैं सब चीजों को आपको map में दिखा देता हूं, तो आपको हल्का हल्का मैं क्या समझाना चाह रहा हूं ताकि आपकी फीलिंग उसके साथ बढ़े, इसलिए मैं ज्यादा ज्यादा डिटेल डिस्कशन एक एक चीज पे करने की कोशिश कर रहा हूं। अदरवाइज पायरेन जो ये पैरेनीस का पर्वत है, उसके अलावा ये वाला आपका लगभग alps पर्वत हो गया, इसी में आपका black forest वगैरह आता है, जूरा पर्वत इसमें आ रहा है, ठीक है। उसके अलावा अगर आप थोड़ा सा देखेंगे ये एपेनाइन पर्वत का इलाका है, क्योंकि आपको इटली में कुछ ये पर्वत टाइप का भूरा भूरा कलर का दिखाई दे रहा होगा, तो ये एपेनाइन पर्वत है, एपेनाइन पर्वत श्रेणी है ये जो आपको भूरी भूरी दिखाई दे रही है इटली के ऊपर।
और बाकी ये जितना ब्राउन है सारे ब्राउन को इवन यहाँ से लेके जो दिख रहा है, आप सबको एक लाइन में अगर कहना चाहते हो तो इसे अल्पाइन सीरीज कह दो, अल्पाइन श्रेणी कह दो, बस खत्म। उसके बाद अंदर छोटे छोटे माउंटेन्स नाम लेना चाहते हो स्पेसिफिकली ठीक है, अदरवाइज यही बात है, ठीक है। एक बार हम फाइनली देख लेते हैं, कुछ छूट तो नहीं गया। माउंट एल्ब्रस मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि यहाँ का सबसे ऊंचा पर्वत Europe का माउंट एल्ब्रस है, जो कि Caucasus पर्वत में पाया जाता है, जो कि मैंने आगे पे आपको कहीं पे बता भी रखा है। अब उस चीज का यहाँ पर एक फाइनल हमने दिखा दिया उस चीज को, और मैं अभी एक बार रिवीजन कराना चाहता हूँ क्योंकि चीजें काफी फैल गई, मुझे लग रहा है ऐसा पर्सनली। Caucasus पर्वत ऑलरेडी आपको पता है ब्लैक सी और कैस्पियन सी के बीच में पड़ता है, मैं बताऊंगा नहीं क्योंकि बहुत बार दिखा दिया, इसलिए map नहीं रखा हुआ यहाँ पर इस बार। और उसके अलावा माउंट एल्ब्रस मैंने कहा इसकी सबसे ऊंची चोटी है, दूसरे नंबर की माउंट ब्लांक है। माउंट, देखो इधर देखो, ये Caucasus है ना, इसकी चोटी का नाम है एल्ब्रस। एल्ब्रस सबसे पहले नंबर की ऊंची चोटी है Europe की। दूसरा पर्वत जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया वो है alps पर्वत, और alps पर्वत की जो सबसे ऊंची चोटी पड़ती है उसका नाम है mount Blanc. Mount Blanc Alps पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है और Europe की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, और फ्रांस की सबसे पहली है ऑब्वियसली, ठीक है। अब इसमें मुझे लगता है सारी चीजें कवर हो चुकी है। तो ये है, आपको दिख रहा होगा ब्लैक सी है, आपको समझाने के लिए यहाँ पे बना भी दिया है। ये आपका कैस्पियन सी है, और ये जो बीच में आपको इलाका नजर आ रहा है बर्फीला इलाका टाइप का, ये Caucasus पर्वत है, और इसी Caucasus पर्वत में मौजूद है आपका माउंट एल्ब्रस, जो सबसे ऊंची चोटी है Europe की, पहले नंबर की। I think आपको जो कुछ पढ़ाया वो समझ में आ गया होगा। इस map को आप एक बार देख लो, इस map में भी आपको काफी चीजें समझ में आ जाएगी, क्योंकि जितना कुछ आपको दिखाई दे रहा है एपेनीज, मैंने कहा था एपेनाइन, मैंने आपको कहा था, तो कुल मिला के एपेनाइन पर्वत जो है वो इटली की तरफ पाया जा रहा है। तो इटली में दो तरह के पर्वतों का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा, एक एपेनाइन और एक दूसरा यहां से alps पर्वत चले जा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद ये है आपका जो मैंने पीछे लिखा था दिनारिक alps, और उसके बाद ये है balkan peninsula, balkan peninsula या फिर जो ग्रीस का जो peninsula है वो वाला इलाका है। तो यहां तक के इलाके में पूरा पूरा जो ये पर्पल कलर का आपको इलाका नजर आ रहा है, ये मोर और लेस अल्पाइन रीजन का इलाका है, ये जो पर्पल कलर का। ये जो येलो कलर का नजर आ रहा है ये मिडिल हाईलैंड्स का इलाका है, क्योंकि मिड में दिख रहा है। जो ग्रीन कलर का पूरा इलाका दिख रहा है ये नदर्न प्लेन्स का इलाका है। जो उसके अलावा ये व्हाइट व्हाइट डॉट डॉट वाला इलाका दिख रहा है ये बेसिकली नॉर्थ वेस्ट हाईलैंड्स का इलाका है, जिसमें मैंने आपको क्या क्या कहा था, आपको याद होगा स्टार्टिंग में मैंने कहा था नॉर्वे है, स्वीडन है, फिनलैंड है, उसके बाद मैंने कहा था ब्रिटिश आइल्स है, तो ये ब्रिटिश आइल्स का इलाका कवर हो गया इसमें, और आइसलैंड का इलाका कवर हो गया। लेकिन इन्होंने कुछ इलाका इसका भी ले लिया, वैसे जरूरी नहीं है आप इसको लो, इसको आप ना इस वाले इलाके में कवर मान, मान सकते हो, क्योंकि मैंने आपको बताया था मेसेटा का पठार वगैरह, क्योंकि नॉर्थ की तरफ कहां पड़ रहा, तो अच्छी बात नहीं है बोलना, हाईलैंड्स हैं ये नो डाउट, लेकिन इसे मिडिल हाईलैंड्स बोल दो, यानी सेंट्रल अपलैंड्स बोल दो, कि सेंट्रल इलाके में पाए जाने वाले अपलैंड्स तो ज्यादा बेटर रहेगा मेरे हिसाब से। तो इसमें आप में थोड़ा सा एरर मान सकते हैं, तो मेसेटा का पठार है, ठीक है। एक बार मैं यार, मेरा ना मन सा नहीं मान रहा, तो मैं एक बार दो मिनट का एक रिवीजन करा के चल रहे हैं उसके बाद, ठीक है, दो मिनट का एक रिवीजन करा रहे हैं, फटाफट से देख लेते हैं।
हमने क्या पढ़ा सबसे पहले? हमने चार चीजें पढ़ी है। हमने पहले पढ़ा कि नॉर्थ वेस्ट अपलैंड्स है हमारे पास, एक बात, सबसे पहली बात। उसके बाद एक ना ब्लैंक पेज ले लेते हैं और उसमें थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है, इसी में कर लें, इसी में कर लेते हैं, इसी में चल जाएगा। थोड़ा दो पाँच मिनट का डिस्कशन कर लेते हैं, उसके बाद सब जने चल रहे हैं। देखो हमने पढ़ा नॉर्थ वेस्ट अपलैंड्स का इलाका है। सलोनी को समझ में आ भी रहा कि नहीं आ रहा? दिव्यांश आ रहा? नॉर्थ वेस्ट अपलैंड्स का इलाका। उसके बाद मैंने आपको बताया नदन प्लेन्स का इलाका। उसके बाद मैंने आपको बताया तीसरे नंबर पे जो सेंट्रल अपलैंड्स का इलाका है। सेंट्रल अपलैंड्स का मतलब आप कंफ्यूज मत होना कि इंग्लिश में बोल रहे हिंदी में बोल रहे, सिंपल सा मतलब है सेंट्रल मतलब मध्य और अपलैंड मतलब उच्च भूमि, तो मध्य उच्च भूमि है, नॉर्थ प्लेन मतलब उत्तर का प्लेन है, मैदान है, नॉर्थ वेस्ट मतलब पश्चिम उत्तर के उच्च भूमि है बस। चौथा वाला जो मैंने आपको बताया था वो आप बेसिकली अल्पाइन है, यानी हम कह सकते हैं कि अल्पाइन रेंज का जो इलाका है वो ये वाला हो गया, क्योंकि अल्पाइन रेंज इसलिए क्योंकि alps पर्वत से होकर जाता है। कुछ कुछ खास पॉइंट किसके बारे में जो जो बोले वो लिख लेता हूं। जो नॉर्थ वेस्ट अपलैंड है ये कहां पाया जाता है? नॉर्वे में, स्वीडन में, फिनलैंड में, ब्रिटिश आइल्स में और आइसलैंड के इलाके में। पता है map में कौन चीजें कहां है। उसके बाद इसमें कुछ खास बात नहीं है, लेकिन हाँ इतना है कि Norway, Sweden, Finland Arctic circle से होकर पास करते हैं, लेकिन आइसलैंड जो है वो उसके दक्षिण से पास करता है। एक छोटी सी बात, ये पॉइंट ध्यान रखना। नदर्न प्लेन की हम बात करें तो northern plain north west uplands के नीचे की तरफ पाया जा रहा है, व्हाइट सी के नीचे की तरफ पाया जा रहा है और ऑब्वियसली सेंट्रल अपलैंड्स के ऊपर की तरफ पाया जाएगा। तो नदर्न प्लेन्स भी हमें समझ में आ गया। ये काफी ज्यादा प्राकृतिक संपदाएं यानी कि नेचुरल रिसोर्सेज के लिए फेमस है। उसके बाद आता है सेंट्रल अपलैंड। सेंट्रल अपलैंड्स का मतलब हो गया जो मध्य की मध्य भूमि हो गई, ये ये वाले इलाके जो आपको नजर आ रहे होंगे, ये जो पर्वतीय टाइप के इलाके दिख रहे हैं भूरे भूरे कलर के, इवन आप मेसेटा का पठार इसको भी इसी में काउंट कर सकते हो। तो कुल मिला के मेसेटा का पठार, इसके एग्जाम्पल में कौन कौन होगा? मेसेटा का पठार जो कि कहां पर है? स्पेन में है। मैड्रिड जो कि स्पेन की राजधानी है, मेसेटा के पठार में मौजूद है। उसके बाद सेंट्रल मैसिफ का जो इलाका है जो कि फ्रांस में मौजूद है, फ्रांस का मध्य फ्रांस की भूमि अगर आपको नजर आ रही होगी, यहाँ पे जो फ्रांस के ये जो इलाका आपको बीच में नजर आ रहा है ना, ये वाला इलाका, इसकी बात कर रहा हूँ, सेंट्रल मैसिफ का इलाका। उसके बाद और क्या था, और black forest का इलाका, जूरा पर्वत का इलाका, ये इसके एग्जाम्पल है। पैरेनीज को इसका एग्जाम्पल मत लेना, ठीक है। पैरेनीज हमारा अल्पाइन रेंज में आ जाएगा। जो पैरेनीज पर्वत, ये आपको ब्राउन ब्राउनिश इलाका दिख रहा होगा, ये पैरेनीज पर्वत है, तो ये पैरेनीज इसके एग्जाम्पल में आ जाएगा। alps पर्वत तो ऑब्वियसली इसका एग्जाम्पल है, alps पर्वत। उसके बाद अलावा मैंने बताया ये जो आ रहा है, कार ले जा रहे हो आप, तो कार, कार्पीथियन, कार को पाथ में ले जा रहे हो, कार्पीथियन ऐसे याद रखो। तो कार्पीथियन का जो इलाका है वो पूरा का पूरा कार्पेथियन माउंटेन्स भी अल्पाइन रेंज में ही आ जाते हैं। उसके अलावा ये पर्टिकुलर जो इलाका आपको जाता हुआ दिख रहा है, इसको मैंने क्या कहा था आपको, बेसिकली अल्पाइन, क्या क्या नाम था इसका, एक सेकेंड ना, आ, क्या नाम दिया था मैंने इसको उस समय, कार्पेथियन balkan एपेनाइन, ठीक है, एपेनाइन। तो बेसिकली ये एपेनाइन पर्वत जो श्रेणी है ये वाली भी, तो कुल मिला के ये इसके एग्जाम्पल है अल्पाइन रेंजेस के। आई होप आपको जो कुछ मैंने बताया वो समझ में आया होगा। मेरा मुख्य उद्देश्य था कि चीजें ज्यादा से ज्यादा हो। अगर आप एक बार भी पीडीएफ को ना सिस्टमेटिकली पढ़ लोगे आपको चीजें समझ में लग जाएगी, क्योंकि हर map मैंने जिस map में आपको जैसे समझ में आया कोशिश की है अलग अलग map रखने की। आपको दिख रहा होगा ये कार्पेथियन माउंटेन्स यहाँ दिखाए गए हैं, ग्रेट हंगेरियन प्लेन, मैंने आपको बोला था कि बीच में हंगेरियन प्लेन बनना क्योंकि हंगरी का इलाका है। आप ये प्लीज ध्यान रख लेना, अपने नोट्स में बना लेना, लिख लेना इस बात को कि कार्पेथियन माउंटेन से कौन कौन सी कंट्रीज जा रही है। मैंने आपको बता दिया चेक गणराज्य जा रहा है, उसके बाद पोलैंड जा रहा है, उसके बाद स्लो स्लोवेनिया स्लोवेनिया का इलाका जो है वो जा रहा है, उसके अलावा यूक्रेन का इलाका जा रहा है, उसके बाद रोमानिया का इलाका जा रहा है और सर्बिया का इलाका जा रहा है। लगभग ये छह सात कंट्रीज यहाँ से पास करती हैं। तो आपको इस तरह के आइडिया रहेंगे तो इंपॉर्टेंट रहेगा। एपेना एपेनाइन जो पर्वत है ये सिंपल सिंपल इटली से जा रहा है बस, और बाकी मुझे बताने की जरूरत नहीं है। Balkan mountains obviously Balkan peninsula पे मौजूद होंगे। पेरेनीज जो है वो फ्रांस और स्पेन के बीच की सीमा बनाता है। मिसाटा जिसपे स्पेन की राजधानी है। सेंट्रल मैसिफ आपने देख लिया जो फ्रांस में मौजूद है। Scandinavian शील्ड ये हम जानते हैं, नॉर्वे स्वीडन फिनलैंड वाला इलाका। उसके बाद सेंट्रल रशियन अपलैंड ये कोई खास नहीं है। यूराल माउंटेन्स हम जानते हैं। आई थिंक सारी बातें हमने कवर कर ली, आई होप, ठीक है। तो इस तरीके से हमने फिजिकल पार्ट को इसके ऑलमोस्ट इस वाले पार्ट को कवर कर लिया, चार चीजों को। स्ट्रेट्स में ऑलरेडी आपको पहले ही पढ़ा चुका हूं क्या क्या होंगे, ठीक है। तो आपको सिंपल याद रहना चाहिए कि फिजिकली हमने Europe को जो चार हिस्सों में बांटा है, सबसे ऊपर पश्चिम उत्तर उच्च भूमि, दूसरे नंबर पे नदन यानी उत्तरी मैदान का हिस्सा, तीसरा आपका मध्यवर्ती उच्च भूमि यानी सेंट्रल अपलैंड्स, और चौथा वाला हमने देखा अल्पाइन वाला इलाका यानी अल्पाइन रीजन वाला इलाका। ध्यान रखो कि अल्पाइन में कौन कौन सी आठ कंट्रीज मिलती है। आपको अगर याद रहेगा कि स्लिमसा ग्रैंडफादर है तो आपको याद आ जाएगा कि एस फॉर स्लोवानी स्लोवा, स्लोवानिया, उसके बाद L for Liechtenstein, I for Italy, M for आपका मोनाको, उसके बाद स्लिमसा S for Switzerland, A for Austria, और स्लिमसा के बाद लास्ट में क्या बचा, जर्मनी और फ्रांस। आई होप स्टूडेंट्स ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अगर समझ में आई तो वीडियो लेक्चर में जरूर नीचे कमेंट करके प्लीज़ मुझे बताएं, क्योंकि मैं आपके लिए कि आपको फील नहीं आएगा एक ही चीज़ को दस बार रिपीट कर रहा हूँ तो सिर्फ आप ही के लिए कर रहा हूँ, उसका कोई और दूसरा तीसरा रीजन नहीं है, क्योंकि हम लाइव क्लास में नहीं बैठे हुए कि अगर आपको डाउट होगा तो आप पूछ लोगे। इसलिए अगर मुझे लगता है कि यहाँ पे कोई चीज़ क्लियर नहीं है इसलिए मैं उसे रिपीट कर देता हूँ बार बार जहाँ पे मुझे जितने बार जरूरत लगती है। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then good bye, see you, take care, जय हिंद, बाय बाय।